नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आपका राधी टीवी के विशेश कारेक्टरम अटेंशन में मैं हूँ आपके साथ पारुल दरकिनार को दरकार जहां मद्धिप्रदेश बीजेपी के वर्ष्ट नेताओं को अपने भविष्ट की चुन्ता सताने लगी है ये वो नेता हैं जिने सत्ता और संगठन में कोई जिम्मेदारी नहीं मिल तो किसी को मंत्री मंडल में जगे नहीं मिली ऐसे में अब मलया परिवार को करवाई के बाद इन नेताओं को अपने भविष्ट पर खत्रा मंडराता हुआ दिखाई दे रहा है कोई जन्संग की दुहाई दे रहा है तो कोई कॉंग्रेस के जी 23 नेताओं की तरह पार्टी क शीर्षी नेताओं को नसीहत देता नजरा रहा है मतलब साफ है दमो अप्चुनाओं में हार और मलया परिवार पर करवाई के बाद पार्टी दो गुटों में बच गई है अज हम बीजपी के वरिष्ट नेताओं के भविष्ट पर ही बात करने की कोशुश करेंगे अखिर बीजपी में इन दिनों सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है दमो अप्चुनाओं में मिली करारी हार के बाद अब पार्टी में अंतर कलहर खुल कर सामने आने लगी है पूर्व मंतरी और कदावर बीजपी नेता जैन्त मलया को नोटिस और उनके बेटे समेथ पांच मंडल अध्यक्षों को पार्टी की प्रात्मिक सदसिता से निश्कासत करने के बाद अब बीजपी दोफार नजर आ रही है एक तरफ वो नेता हैं जो पार्टी से दरकिनार चल रहे हैं और जनसंग की दोहाई देते हुए इस कारवाई को गलत बता रहे हैं तो दूसरी तरफ का खेमा इस कारवाई को सही बता रहा है पहले पूर्व मंत्री अजय विश्णोई फिर पूर्व ग्रह मंत्री हिमत कोठारी और अब बीजपी की वरश्टनेटरी कोसम महदेले और ब्रिजेंद्र सिंग से सौधिया भी जैन्त मलिया के पक्ष में उतर आए हैं महदेले ने ट्वीट कर कहा मलिया जी और सिधार्थ पर आरोप प्रत्यारोप कताई उचित नहीं है उन्होंने लिखा कि जैन्त मलिया को नोटिस और सिधार्थ मलिया की सद्धिसता समात करना दुर्भाग्यपून है खुसम महदेले यही नहीं रुखिये उन्होंने इसके बाद अपनी ही पार्टी और सरकार पर ही निशाना साथते हुई कहा उप्चिनाव करवाना भी उच्चित नहीं था उदर बीजेपी की नेता विजेंद्र सिंग सुसौदिया के सपने में एक श्वेत वस्तरधारी बाबा आते हैं और उनसे पूछते हैं कि तुम्हें जनसंग के रास्ते वाली भाजपा चाहिए या कॉंग्रस के रास्ते वाली सुसौदिया ने इस बात को ट्वीट करके भी साजह किया है अब ये बाबा के सवाल थे या फिर बाबा के बहाने अपनी बाद पार्टी तक पहुँचाने का कोई एलान ये तो सुसौदिया ही जाने लेकिन उन्होंने एक बात और चेयर की है जिसमें उन्होंने लिखा है बाबा के सवाल मेरी पचास साल की यात्रा पर प्रेश्ट चिन्न लगा गए मतलब साफ है कि दमों में हार के बाद बीजेपी के अंदर ही धमासान मचा हुआ है बीजेपी विधायक अजय विश्णोई ने ट्वीट कर हार के जिम्मेदारों से सवाल पूछा तो वहीं इमत को ठारी ने भी मलेया के पक्ष में अपनी आवाज बुलंद की है उन्होंने कहा कि मलेया जी का परिवार जन्संग के जमाने से काम कर रहा है उनको नोटिस देना बली का बक्रा बनाना है इन दो नेताओं के बाद महदेले और ससौधिया के ट्वीट ने पार्टी को सकते मे परिवार जन्संग के जमाने से जब सत्ता नहीं थी हमरे पास दूर दूर तक सत्ता आती दिखनी नहीं दी थी उस जमाने से काम करने वाला परिवार है उनको नोटिस देना मैं मानता हूं कि किसी को बली का बक्रा बनना है कि दमों दिखन सवा उप्चनाओं के परनाम के बाद बार्तिन्था पार्टी में जिस तरह की कार रहाए करना कसुर किया है उसके अब खुल के दोस्पर नाम सामने आने लगे हैं अजे विस्वाइजी ने कहा कि जैद मदिया पर कारवई क्यों की उनके रुपत्र की जिन लोगों ने वह प्रावा करवाने थे या जो वहां पर टिकेट है उनको क्यों क्यों नहीं की और आज इसी कड़ी में सब्सक्रावा ने वह प्रावने लोगों ने वहां पर टिकेट हैं जो नेता सवाल उठा रहे हैं एक तरह से वो पार्टी से दर किनार चल रहे हैं विधाय कजय विश्णोई का मंत्री बनने का सपना तूट गया कुसम महदेले हिमत कॉठारी और विजेंदर सिंग से सौध को सत्ता और संगठन में जगय नहीं मिली जिस तरह दमों में हार और मलयया परिवार पर कारवाई हुई इन नेताओं को बोलने का मौका मिल गया यह यूं कहें कि कॉंग्रेस के जी 23 की नेताओं की तर हैं अब ये नेता पार्टी के शीर्ष नेत्रत्व को नसीहत देते अंगड़ाई थी 2023 में होने वाले विधानसबा चुना तक ये टकरार सिंधिया समर्थकों को लेकर और भी बढ़ सकती है जिसके लिए पार्टी को अभी से प्लान तैयार करने की जरूरत है विर रिपोर्ट अनादी टीव तो रिपोर्ट आपने देख लिए अब इस विशाय पर हम आगे चर्चा करें हैं उससे पहले आप मिलिए हमेरे वरिष्ट्र सयोगियों से हमारे एडिटर इन चीफ प्रकाश भटनागर जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं अस चर्चा में शामिल है और बिजे शौक से जी कोविट गाइडलाइन का पालन कीजे हम सभी और नादी टीवी की पूरी टीम कोविट गाइडलाइन का पालन कर रहे हैं काम भी कर रहे हैं और अगर आप भी ऐसा करेंगे तो हम कोरोना से इस जंग को जीत जाएंगे बराल चर्चा दमो को लेकर है जो नेता दरकिनार कर द से चाहत है कि शायद उने कुछ मिले क्या यहीं वज़े है कि इस तरह से आवाज उनकी उठ रही है कभी ट्विटर पर कभी सोशल मीडिया पर इस पूरे एपिसोड को समझने के लिए एक तो भारती जनता पार्टी का जो पूरा चरितर चाल चरितर चेहरा जो है भारती जनता तो बड़े ताज्यूब की बात है अगर गहरा चिनतन किया होता तो अठारह आजार से वोटो की हार का दो शक्के लिए जैनत मलीया पे नहीं जाता जैनत मलीया या उनके समर्थक या उनके बेटे के उपर नहीं जाता क्योंकि अगर जैनत मलीया खुद साथ सौ आठसो कोहारते नहीं जीच जाते दूसरी बात यह के मुझे लगता है कि जो पार्टी ने कारवाई की है वो दबाओं में की है और जो लोग विरोध में आए हैं अब यह इतने सब सीनियर हो गए हैं कि इनके पास अब खोने के लिए कुछ नहीं है इनने दिख भी रहा है कि अब इन सत्ता या संगत्भन के शिर्ष नेतत्रों के खिलाब कुछ बोलना हो तो बोलने का कोई मंच उपलब्द नहीं है आज की तारिख में आप जाके या तो संगठन महा मंत्री से बात कर सकते हो जो आपके और संग्ठन महा मंत्री के बीच की हो सकती है या प्रदेश कार समिती हुआ करती थी बीजे पी की एक तो वह रेगुलर हुआ कर्थी ती तो कोरोना काल में उसकी रेगुलर्टी नहीं हुई दुसरी बात जब से सक्ता में आए वो तीन दिन की वजाए दो दिन की हो गई और उसमें दो घंटे का एक खुला सत्र पहले हुआ करता था जि वह लोग कह रहे हैं जैसे ऐजे विश्णोई है पिछली बार मंत्री भी थे शिवराज करकार में इस बार मしま कि भूम को अपना आक चोढ़ ना पड़ा ओ वो भारती जनता पार्टी ने इस मात को माना के यह सरकार बनी इसलिए है हमारी क्योंकि कांग्रेस से जो लोग आए उनके कारण तो वहां से लेके यहां तक लेकिन कुसुम मेहदले ने जो सवाल उठाया के दमों में उपचुनाव कराने की जरूरत क्यों पड़ी तो वाकई प्रियास था और उसी तर जो कमिटमेंट किया था उसको पूरा भारती जनता पार्टी ने किया लेकिन मुझे लगता है कि वहां पर राहुल लोधी के प्रती लोगों का अक्रोश था और उसकी परियनिति के वह खुद अपने वार्ड में आरे जैन्त मलाया के वार्ड में आरे प्रेलाद पतेल वहां के सांसदें जो केंद्र में मन्तर हैं उनके वार्ड में आरे तो सभी जगे उने हार का सामना कर्णा पड़ा वो निश्चित तोर पे उनके अपने व्यक्तितुत उन्हें बागति जनता पार्टी के कारिकरता भी पूरी तर हाजम नहीं कर पाय वो अक्यले बाद मलाईया जी की नहीं है, उन्हें अपने समाज के भी पूरे वोट नहीं मिले, तो मुझे लगता है कि जो गहन चिंतन की बाद या जो गहन विश्टलेशन की बाद भारती जनता पार्टी कर रही है, वो यह जो फेसला लिया जहनत मलाईया को नोटिस देने क या पांच मंडल अध्यक्स को और उनके बेटों को, तो मुझे लगता है कि वो कि दबाओ में लिया गया फेसला है और अभी आल इसको गंबिर चिंतन अभी भारती जनता पार्टी कर सकती है, बिल्कुल, बटना किर सर्व, मैं आप से एक और सवाल करना चाहती हूँ, अना आप लोगों ने क्योंकि वहाँ पर जाकर देखा भी है, पूरा फील्ड वर्क भी हमारे जो टीम है, उन्होंने किया है, आपको लगता है कि वाकरी जो आरोप लग रहे हैं, दमू को लेकर मलया सहाब पर और राहुल लोधी को लेकर, इसमें कितनी हकीकत आप देखते हैं? देखें, पारूल, निश्चीत तोर पे जो असंतोष जब टिकेट का बात आयती तो पहले से तहे था कि राहुल लोधी को टिकेट मिलना है, ये तो मलया जी को भी पता होगा, उनने अठा इस उप चुनाओं को देखा था, लेकिन फिर भी उनके बेटे ने वहाँ पर टिक परार है, वो अभी भी एक निगम के अंदर अध्यक्ष है और उनके पास राज्यमंत्री का दर्जा है, विदायक भले वो ना है, लेकिन इसके बावजुद उनके पास है, तो अगर वो वहाँ पर चुनाव नहीं जीच सकते थे, तो भारती जनता पार्टी को निश्चीत और पर उनने भी समझाना था और टिकेट बढ़्दलना था, लेकिन भारती जनता पार्रटी ने अपने उसी कमिटमेंट को फालो किया, जो उन्हों ने बादा किया ता, उसको पूरा किया, भारती जनता पार्टी ने अपनी पूरी ताकत लगाई, प्रदेश अद्यक तो उन्हें इस बारे में भी विचार करना चाहिए था कि वो आखिर अपने भूत पर ही कैसे हार गए तो मुझे लगता है कि यह अभी हाल गहरा विशलेशन भारती जनता पार्टी ने इस हार कानी किया और यह संकट जो हमने अपनी रिपोर्ट में जिक्रि किया है कि जब 2023 मे विदान सभा के चुना होंगे तो जो लोग कांग्रेस से आए हैं इनके टिकेटों के लेके फिर से एक बार बबाल मत सकता है क्योंकि अभी तो आप सरकार गिरा कर आये हो तो सब ने मान लिया कि आपके कारण सरकार बनी है लेकिन जो भारती जनता पार्टी के कारी करता है जो पार्टी के लिए सालों से लगे हैं वो अपना दावा नहीं छोड़ेंगे तब यदि भारती जनता पार्टी गुण दोस्त के अधार पर जो कांग्रेस से आए लोग हैं इनके टिकेट या तो काट सकती है या लोगों को मना के या उनका प्रभाव देखके टिकेट दे बिल्कुल भाविष्चे के गर्थ से जो समकेत मिल रहे हैं जैसे की अभी भटनागर सर ने भी कहा कि आने वाले समय में आने वाले चुनाओं में जिसे हम कह रहे थे कि यह जो दमो का चुनाओं है भारती जनता पार्टी कांग्रेस के लिए लिए लिटमस टैस के तौर पर हम देख रहे हैं लेकिन जैसे कि अब हम इस उप्चुनाओं को लेकर हम बात कर रहे थे और आने वाले समय में भारती जंता पार्टी क्योंकि अभी से अंतरकलाय शुरू हो गई है आने वाले समय में सिंधिया समर्थकों को दुबारा एड़िस्ट करना कैसे समझाएंगी यह तो उन्होंने साथ-साथ बार के विधायक बड़े-बड़े नेताओं को घर बठा दिया लेकिन आने वाले समय में क्योंकि यह वही है जो अपना दल बदल कर यहां आए थे क्या गैरेंटिये दुबारा नहीं जाएंगे आप कैसे देखते हैं इस टॉपिक को देखिए पा बात करें तो उनका भी टिकेट कट गया था तो जो एक पीड़ी परिवर्तन का जो दोर भाजपा में चल रहा था उसके कारण ये लोग घर बैठे थे विजैन सिंग सुसोदिया पूर बिधायक हैं और भाजपा के पूर उपाध्यक्ष भी हैं प्रदेश उपाध्यक्ष आप उनको कोई संगठन में जगे नहीं मिलिये टिकेट पहले ही नहीं मिला था तो निश्ची तोर पर उनको एक मोके की तलास्ती पे ओठाइस जो चुना हुए थे उस समय वो ये बोल नहीं सकते थे क्योंकि पूरी के पूरी कांग्रेस की एक लॉबी तूट कर आई थी औ लेकिन उनके सरकार में बनने के कारण जैसा बटनागर जी नहीं बताया कि कैई लोगों को अपने जो दायत मिल सकते थे यदि अजय विश्नोई को मंत्री पद मिल सकता था तो वो एक बज़े रही कि कांग्रेस से बड़ी संख्या में लोग आय थे उनको पहले प्रात्मिक पहले भी करते रहें चाहाे हम बाविलाल गोर की बात करें चाहे रगुननदन सर्मा की बात करें की बात करें या सेजबार की बात करें यह नोंने हमेशा सवाल उठाए हैं लेकिन कभी भाजपा में ऐसा असर नजर नहीं आया है कभी भाजपा उससे प्रभावित नहीं हुई या किस लोगों ने बोला है तो मुझे नहीं लगता है जिस तरह से पीड़ी परिवर्तन का दोर चल रहा है भाजपा में जिस तरह से बदलाओ देख रहे हैं भाजपा नई भाजपा आपको दिख रही है तो जो बिसेंज सिंग सुसेदिया ने जो सवाल उठाया है कि जनसंग की भाजपा है कि अभी जो कांग्रेस करन हो गया उसका तो यह परस्तितियों के अनुसार हुआ है तो परिस्तितियां क्या फर эксп Elliott आधायर विभास यहां उनके सबी के टिकट कड़ेंगे जो परिटी मेंलेगे वी भाजपा से अधी बहुत सारे लोग गएं आप गवालियर देखिये कि टिकट नहीं दिया तो बहशुक् sixty में अब जो में खोती की बिचार धारा की बात है जोडायों की पाइटी की वेंसा कुछ बचा नहीं है अब लोगों कोあपना लाब दिखता है जिसको जहाँ लाब दिखता है वे उस पाइटी में चला जाता है जाए ब्हाइटी प्रेयट मेरे जा से कंवह घ्ला चुनारों में चुनाओं में चुनाओं फीद वैग लेती है जनता से लेकि तमाम तरह कि उसकी उप्चकता है पूरी करने के बाद वो टिकेट देती है यदि जो कांग्रेस से आए हैं जो लोग जो 25 लोग आए हैं यदि उन में से ज़्याद तर जीतने वाले होंगे जितने मार्जन से अभी जीते हैं जीते हैं लगता है सवागत करते हूं आप कानाधी टीवी पर सवाधिया जी को आवाज मिल रही है हमारी जी जी सवागत मैं पहला प्रशन आप से करूं उससे पहले आपका जो स्वपन था उसके बारे में एक बर आप फिर से हमें बता दे तो दर्शकों को और अच्छे से जानकारी मिल जाए सवागत की बात है कि मेरे सपने में एक स्वेत वस्दारी ब्यक्ति आयसे और ऐसा लगाता कि वो पर्शित ब्यक्ति हैं मैंने उनके सवेरे की बात है मैंने उनके चरंट छुए और उनने छुते मुझ से बात की कि तुमको जनसंग वाली भारती अन्था पार्टी चाहिए यह खांग्रेश के रास्ते पर चलने वाली चाहिए और में उनको जवाब देता है कि मेरे मन में जवाब आगिया था कि बाइजा में तो उनने स्वेटर से जनसंग में हूँ और पचास साल हो गया तो मुझे कुन सी जरूत लगेगी इसके पहले सपना मेरा तूट गया मतल पूछना चाहूंगा सपने में ठाकरे जी थे प्यारे लाल जी थे या पटवा जी थे या केलाश जोशी जी थे सर मैं बिल्कुल सीथ हूं और जो संथे में शेरा नहीं बता पा रहा हूं किसी से परन्तु मेरे वो पर्षिस से लग रहे थे परन्तु मैं दूसरी बात बासाता हूं मैंने फिर लोगों से बात की अब आप कहीं लोग मेरी बात को मजा समझेंगे क्योंकि हम धार्मिक बात करते हैं इस बात पर लोग थे…. वो कि बार अपने में आ जाती ये मेड़ भी सर ये हो सकता है क्यों कि हम वह लोग है सर उस्पीडी की लोग हैं कि हमको एकाथ मानवबार राकाते से मुजे रटा हुआ आपको टाइम होते हैं हमारे अर्सिगनिस्ति क्स यरेगी एकाथ मानवबार में मैं रट के बोल सकता हूं हमें पंच निस्ठा है रटा से सर मिज़े वो नेत्रत चाहिए जो इन दोनों में निस्ठा रखता हूं मुझे तो इन सिद्दानतों से मतलब है जिसकी जी कीवन गुजारतिया और 90% भारतियन ता पालिटिक लोग उसी नेत्रत में विश्वास करते हैं जो इन दोनों सिद्दानतों में विश्वास करते हैं इसके बाद यह आपके मन में विचार आया था एक तो पहला सवाल या पहले से चल रहा था दूसरा यह कि आप भाजपा के पूर विपाध्यक्ष होते जिम्मेदारी अभी होती तब भी आपका यही सवाल होता कि जो लोग आए हैं कांग्रेस से उनको लेकर जो आपके मन मे चल रहा है मैंने कांग्रेस का सवाल किये निया मैंने एक सपने पीजै में ना तो कांग्रेस की बात की मेंने ना मेने जमो चुनाव कुछ गुआ थे जंसंग और भारती जंता पार्टी का अंतर एक जिस तरह से सरकार वनाई यह मद्ध्रदेश में जंसंक के जो माब दंड आझ जो भारती जन्दा पर्लटी का विस्तार हुआ जिस तरह से विस्तार हो रहा है उसमें क्या संभर था? नहीं नहीं देखिए विस्तार करने के लिए कई बार हमको तेज चलना पड़ता है विस्तार करने के लिए कई बार हमको साड़ कर ढूंडना पड़ता है परन्तु ठिक्स है कि हमको वहां जाना है एक छोटा रास्ता लेलिया हमने एक तेज चलने वाला रास्ता लेलिया को अल तो आपको लग रहा है कि केंदर सरकार का और राज्य सरकार का टार्गेट बिलकुल सही है? न को यह रखाएंगे कैसे इस सारी बाते हैं यह केसे इनको ठिकाएंगे यह इसकार की उमर में इनकी निस्टा है कैसे एक अपमानवाद के प्रत्ति होगी यह उतल पुथल मन में चल तो जहां पर नेट्रत का सावाल है चैन्चल का होचा प्रोडेश का वह तो जन्द्शंग तो फिर तो कई दिक्कत ही नहीं होना चाहिए. वो तो जो भीड में यदि कोई दो लग इसे आजाते हैं, तो बैसे ही हो जाएं. किते हैं, संगत का असर हो जाते हैं. तो आपको इस शंकत क्या हो रही हैं, तो उनको असर नहीं लापाएगी भाजपा? मुझे का संकट है, मुझे एक सफना आया, मैंने उसका ट्विट किया, मुझे संकट कुछ नहीं, मैं तो आराम से हूँ, उस ट्विट को मैं आप केसी परिवासित करो यह आपका था में, परना आप ने कोई असंतोस जाहिर नहीं किया है, आपने कोई असंतोस जाहिर नहीं कि सब्सक्राइब अब्सक्राइब सब्सक्राइब अब्सक्राइब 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 पूरा पूरा एक मुस्त बोट जा सकता था लेकिन कहीं न कहीं नेताओं में रहती है कि यह नई पीडी का जिस तरह से भाजपा में पीडी परिवर्तन का दोर आ रहा है तो यह नई पीडी के युबा आएंगे आगे तो एक समय ऐसा आएगा कि जो बड़े नेता हैं यह भी 75 प्लेस में और जिस तरह से जो दरकनार कर दिये गए नेता इनकी भी बारी आएगी और यह भी दरकनार कर दिये जाएंगे तो वह भी एक बज़े हो सकती है और अभी तक भाजपा संगठन ने जैसे कि बहां पर गोपाल वारगा को प्रभारी बनाया था भूपैन सिंग को प्रभारी बनाया था उनसे पूरी फीडबैग नहीं लिया पूरी रिपोर्ट नहीं लियो जल्दवाजी में मुझे लगता है यह प्रेसर में जैसा कि बटनागर जी बता रहे थे उस हिसाब से निर्ने लिया गया पांच लोगों को हटा दिया है जहिंत मलाया के बेटे सा चल रहा है कि दमों में भी दो गुड़ दिखाई दे रहे हैं तो निश्चित तोर पर इसका असर होगा और पाइटी देख रही होगी तो अभी पाइटिक पास दो बिकल्फ हैं या तो जहिंत मलाया को नोटिस दे के नोटिस जो दिया है उस पर चेताब नहीं देकर उनको बहीं पर मामले को ठंडा बस्ते में डाल दिया जाए और अगले चुनाव तक ठंडा हो जाएगा और दूसरा यह है कि अधि वो उनको भी उन पर भी कारवाई करती है तो निश्चित तोर पर आगे और बावाल देखने को आपको मिल सकता है बटनकर सर दो बात है मैं कि अधिन से कहीं तक नकारा नहीं जा सकता है जस तरह से प्रचार प्रसार हो रहे थे तो क्या मलेया जी पर ठीक राफोड कर कितने और कौन-कौन लोग बचना चाह रहे हैं एक बात दूसरा यह कि आप मलेया जी जब दिल्ली में जाकर गोहार लगाने की कोशिश कर रहे है तो क्या यहां के जो कदावर नेता हैं MPK विडी शर्मा साहब कभी अगर जिक्र कर लेता है तो कोई आपको लगता है कि कोई प्रॉब्लम हो सकती है या कोई फर्क पढ़ेगा नेतरत वो कोई बात करेगा इन से देखिए दमो उप्चुनाव से कोई बहुत ज़्यादा फर इसके अलावा प्रहलाग पठेल पूरे समय चुकी महा के सांसद है और उन्होंने भी पूरा समय दिया वो भी मोजुद थे जैन्त मलईया को आपने कुछ समय मना के वापस लाए तो उन्होंने पाल्टी का काम किया उनके बेटे को शेर का प्रभार दिया तो उनके साथ एक पुनाने संगठन महा मंत्री शेलेंद बरुगवा को भी साथ में लगाया आपने तो जब इत्ती सारा चोकस इंतिजाम था और उसके बाद यदी राहूल लोदी 18,000 वोटों से चुनाव हार रहे हैं तो आप मैं जो फिर पेले भी कह चुका हूँ अभी भी कह रहा हूँ कि यह अकेले जैन्तमलाईया के बसकी बात नहीं हो सिकती यह निश्चित तोर पे जनता राहूल लोदी के विरोध में थी यह कांग्रेस के पक्ष में भी बात नहीं है कि कोई कांग्रेस के प्रति अचानक समर्थन उमढ गया हो लोगों का यह सा भी कुछ नहीं है या कोरोना के कारण कोई अव्यवस्ता मची है उसका भी कोई परिणाम नहीं है यह सीधा सीधा परिणाम राहूल लोदी के प्रति जो नकार अत्मक वातावरन उन पंद्रा बहीनों में बना जब वो कांग्रेस के विदायक थे पेलिवार के विदायक थे तो मुझे लगता है कि उस न विदायक है या सांसद है वो बंते-बंते रह जाते हैं वो इसलिए भी जरूरी हम कह रहे हैं क्योंकि देखे भारती जनता पार्टी जिन्नोंने पूरी फौज लगा दी हर वो चीज करने की कोशिश की जिससे दमों को जीता सके क्योंकि इस जीत के पीछे के भी कई माइने मुने थे लेकिन हुआ कुछ उल्टा अब जरूरी यह जनता इसलिए ताकतवर है कि भले ही कितनी भी कोई वी चीज हो लेकिन जनता के दिल पर अगर आपने की यह कि दिल में जगे नहीं बनाई तो जनता चलता करती है। फिलाल मुझे दीजे इजाज़त आप देखते रहे हैं आदी टीवी। नमस्कार। जिलाल मुझे दो जाज़ते हैं आप, सबस्कार।